बिहार में जातीय जनगणना को लेकर राजनीति काफ़ी गर्म है। पहले राजनीति इस बात को लेकर हो रही थी कि जातीय जनगणना होगी या नहीं। अब जब नीतीश कुमार ने बीते दिन बैठक में साफ कर दिया कि जातीय जनगणना होगी, तब इसको श्रेय लेने की होड़ लग चुकी है। एक तरफ RJD की तरफ से tejashwi yadav ये दावा कर रहे हैं कि अगर बिहार में जातीय जनगणना हो रहा है तो RJD की वजह से हो रहा है, बीजेपी तो जातीय जनगणना का विरोध कर रही है। लेकिन अब बीजेपी कोटे से राज्यसभा सांसद sushil modi ने साफ कर दिया कि बीजेपी कभी भी जातीय जनगणना के खिलाफ नहीं रही और कई ऐसे उदाहरण दिए और ये सवाल पूछा कि लालू यादव की पार्टी RJD 2004 से 2014 तक जो है केंद्र के सरकार में शामिल थी, उस वक्त जातीय जनगणना क्यों नहीं करवाई। पहले सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं sushil modi.
मित्रों, जातीय जनगणना को लेकर कल जो सर्वदलीय बैठक हुई, उसके बाद राष्ट्रीय जनता दल इसका अनावश्यक श्रेय लेने का प्रयास कर रहा है। ये भारतीय जनता पार्टी थी जिसकी सरकार के दौरान एक बार नहीं दो दो बार विधानसभा से और विधान परिषद से सर्वसम्मत प्रस्ताव पारित हुआ। मैं राजद के लोगों से जानना चाहता हूं, आपकी सरकार भी थी पंद्रह साल, आपने कभी कोई प्रस्ताव पारित क्यों नहीं किया? और केवल बिहार में ही नहीं तो महाराष्ट्र और उड़ीसा विधानसभा से भी सर्वसम्मत प्रस्ताव पारित हुआ जिसमें भारतीय जनता पार्टी शामिल थी। तो भारतीय जनता पार्टी कभी भी जातीय जनगणना के विरोध में नहीं रही। यहाँ तक कि जब प्रधानमंत्री से मिलने सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल गया तो बिहार के वरिष्ठ मंत्री श्री जनक राम उस प्रतिनिधिमंडल में शामिल थे। और झारखंड का जब सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल गया तो उसमें डॉक्टर विजय प्रकाश, दीपक प्रकाश जो प्रदेश के अध्यक्ष हैं वो उसके अंदर शामिल थे। तो भारतीय जनता पार्टी कभी भी जातीय जनगणना के विरोध में नहीं रही। यहाँ तक कि दो हज़ार ग्यारह की जो सामाजिक आर्थिक जनगणना हुई उसका भी बीजेपी ने समर्थन किया था। मैं तो लालू जी से जानना चाहता हूँ, आप इतने वर्षों तक सरकार में थे, आपने क्यों नहीं जातीय जनगणना करवाई? क्यों सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस करवाना पड़ा? तो ये लोग जो पिछड़ों की दुहाई दे रही, ये वही लोग हैं जिन लोगों ने पंचायत और नगर निकाय के चुनाव में दलितों को, पिछड़ों को बिना आरक्षण दिए चुनाव करा दिया था। तो ये पिछड़ों के लिए घड़ियाली आंसू बहाने से नहीं होगा और उसे किसी को अनावश्यक श्रेय लेने की आवश्यकता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से इसके समर्थन में है। यहाँ तक कि कर्नाटक और तेलंगाना में भी जो कास्ट सर्वे हुआ उसका भी बीजेपी ने समर्थन किया था।
sushil modi ने ट्वीट करते हुए लिखा है, राजद अनावश्यक श्रेय लेने का प्रयास न करे। इसका इतिहास तो रहा है कि पंचायत और नगर निकाय चुनाव में पिछड़ों को बिना आरक्षण दिए चुनाव करवा दिया था। इसके अलावा कहा, राजद तो 2004 से 2014 तक केंद्र सरकार में शामिल थी, तो उसने 2011 की जनगणना में जाति का कॉलम क्यों नहीं जुड़वाया। भाजपा यदि विरोध में होती तो 2011 की सामाजिक आर्थिक जातीय जनगणना नहीं हो पाता। इसके अलावा कहा कि भारतीय भाजपा जो है वो कभी भी जातीय जनगणना के विरोध में नहीं रही। बिहार विधानसभा और विधान परिषद में दो दो बार सर्वसम्मति से प्रस्ताव भाजपा की सहमति से एवं भाजपा जदयू के कार्य कार्यकाल में ही पारित हुआ। राजद कांग्रेस के कार्यकाल में कभी प्रस्ताव क्यों नहीं आया? और ये भी कहा कि जब बिहार से तमाम दलों का प्रतिनिधिमंडल पीएम मोदी से मिलने पहुंचा था, उसमें बीजेपी के तरफ से मंत्री जनक राम भी थे। इसके बाद कहा कि जब झारखंड से आ, सभी दल मिलने गए थे, उस वक्त बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश जो है वो मौजूद थे। ये भी कहा कि महाराष्ट्र और उड़ीसा में जब जातीय जनगणना को लेकर प्रस्ताव पारित हुआ, उस वक्त भी बीजेपी साथ में थी। तो ये आरोप लगाना RJD के द्वारा कि भाजपा जो है वो जातीय जनगणना के खिलाफ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम जातीय जनगणना का समर्थन करते रहे हैं, लेकिन RJD को इस सवाल का जवाब देना चाहिए कि 2004 से 2014 में जब RJD केंद्र में सरकार थी तब उन्होंने जातीय जनगणना की मांग क्यों नहीं की। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि sushil modi के इस बड़े हमले के बाद अब नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav की तरफ से क्या कुछ बयान आता है। आप देखते रहें NBC24। बहुत बहुत धन्यवाद।